ये, ये और ये, ये सारे Instagram हैंडल्स कोई सेलिब्रिटीज के नहीं है, बल्कि ये प्रोफाइल्स है सरकारी नौकरों के। अरे भाई नौकर, ये तो बहुत बड़ा अंडरस्टेटमेंट हो गया, क्योंकि भारत के यूथ ने इन्हें सेलिब्रिटी तो बना दिया है। अगर हम किसी भी फेमस आईएएस ऑफिसर को गूगल करें तो हमें उनके किए हुए काम और सोसाइटी की तरफ कंट्रीब्यूशन नहीं दिखते, बल्कि दिखते हैं उनके शादी, वेकेशंस और अवार्ड सेरेमनीज के फोटोज। और ये भला उनकी गलती कैसे हो सकती है? ये तो हमारी गलती है, हमने ही ऐसे चीजों को ग्लोरीफाई किया और ना कि उनके कामों को। कई एस्पिरेंट्स इस कड़वे सच को सुन के हेट कमेंट्स जरूर डालेंगे, पर मेरा काम है फैक्ट्स के थ्रू आपको पॉइंट ऑफ व्यू दिखाना और ना कि किसी प्रोफेशन को क्रिटिसाइज करना, क्योंकि
कोई भी धंधा छोटा नहीं होता और धंधे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता।
अब इस पे भी लोग बोलेंगे एक आईएएस बनना कोई धंधा थोड़ी है। अरे भाई, मूवी का सिर्फ एक डायलॉग था। समझते हैं कि इस फेम को पाने के लिए करना क्या पड़ता है। चैप्टर 1, इमेजिन करिए कि आपकी उम्र 26 साल है और आपने आपकी जिंदगी के सबसे प्रोडक्टिव 4 साल एक अकेले कमरे में बैठकर सरकारी नौकरी की तैयारी में लगा दिए। आपके सारे एफर्ट्स के बावजूद आप सफल नहीं हो पाते और अब आपके पास ना नौकरी है, ना टाइम है और ना ऐसी कोई स्किल जो आपको एक प्राइवेट जॉब दिला सके। ये भले ही आपके लिए एक इमेजिनरी सिचुएशन है, पर लाखों इंडियन यूथ्स के लिए ये एक हार्श रियलिटी है। UPSC के रिजल्ट्स बस पिछले महीने ही आ चुके हैं। एग्जाम में अपीयर होने वाले लगभग 6 लाख, टोटल 11.5 लाख एप्लीकेंट्स में से 933 कैंडिडेट्स को फाइनली सिविल सर्विसेज में स्थान मिल चुका है और most of the remaining aspirants एक बार फिर से अगले साल की तैयारी में जुट चुके हैं। जब कोई सरकारी नौकरी की तैयारी करता है तब उसके 4 से 6 साल और लगभग 6 से 8 लाख रुपए दाव पर लग जाते हैं। ये एक सर्वे का स्क्रीनशॉट है जिसमें टीयर 1, टीयर 2 और टीयर 3 सिटी में जब कोई एस्पिरेंट पढ़ने जाता है तब उसके ओवरऑल एवरेज खर्चे को कंपेयर किया है। लिंक को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वीडियो खत्म हो जाने के बाद जरूर देख लेना। खर्चा तो हो गया, पर मुझे बताओ कि सक्सेसफुल होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है। ये सवाल ना थोड़ा ट्रिकी है। मान लो अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो तो 0.1% और उसमें भी अगर आप जनरल कैटेगरी में हो तो ये परसेंटेज कम होकर लगभग 0.05% तक पहुंच जाता है। तो ऐसा क्या है UPSC और दूसरे गवर्नमेंट एग्जाम्स में जिसमें सक्सेसफुल होने के इतने लो प्रोबेबिलिटी के बावजूद करोड़ों युवा इसी career ऑप्शन के पीछे भाग रहे हैं? और क्या सच में आज 2023 में गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करना एक स्मार्ट चॉइस है? आज के इस वीडियो में हम इसी क्वेश्चन को ब्रेक डाउन करके समझेंगे। Chapter 2, student demography. इसे समझने के लिए हमें उन करोड़ों स्टूडेंट्स के डेमोग्राफिक्स को समझना पड़ेगा जो हर साल गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं। इनको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। पहले वो जो रूरल एरियाज या फिर टीयर 3 सिटीज से आते हैं और दूसरे वो जो अर्बन और सेमी अर्बन एरियाज से आते हैं। तो अब पहले कैटेगरी के स्टूडेंट्स मतलब रूरल एरियाज से आने वाले स्टूडेंट्स को समझते हैं। ये वो है जिनकी फैमिली का सोर्स ऑफ इनकम इधर फार्मिंग होता है या फिर ब्लू कॉलर जॉब। एक स्टडी के मुताबिक टोटल एस्पिरेंट बेस के लगभग 65% इसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और ये वो लोग हैं जिनको ये डिसाइड करने का मौका ही नहीं मिलता कि उन्हें सरकारी नौकरी करनी है भी या नहीं।
जनरेशनल पॉवर्टी से दबे रहने के बाद खुद का स्टार्टअप शुरू करना या फिर किसी एलिट कॉलेज से इंजीनियरिंग करना सोचने से भी परे हो जाता है। ऐसे कॉलेजेस से पढ़ने के बाद मुश्किल से 12 से पंद्रह हजार की नौकरी भी नहीं मिल पाती। ऐसे में ना सरकारी नौकरी यही एक इकलौता तरीका रह जाता है जिसके थ्रू गरीबी से बाहर निकला जा सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर राजीव, जो एक टीयर थ्री सिटी से बिलोंग करता है, अंबेडकर नगर, वो कहता है कि उसके पेरेंट्स के पास फाइनेंशियल बैकिंग ना होने के कारण वो दिल्ली अपने प्रिपरेशन के लिए जा नहीं सकता। इसीलिए उसने इलाहाबाद में किसी अफोर्डेबल कोचिंग इंस्टीट्यूट में अपने प्रिपरेशन को कंटिन्यू करने की सोच रखी है। अगर हम इस चार्ट को अच्छे से देखें तो टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज में 70 टू 80 परसेंट government exams की प्रिपरेशन करने वाले बच्चों के पेरेंट्स फार्मर्स है। अब सेकंड कैटेगरी के स्टूडेंट्स वो है जो अर्बन एरियाज से आते हैं, फॉर एग्जाम्पल दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। एक इंटरेस्टिंग सा डेटा ऐसा है, अब दिल्ली जैसे लोकेशन में सिर्फ 22 परसेंट एस्पिरेंट्स ऐसे हैं जिनके पेरेंट्स फार्मिंग करते हैं, बल्कि मोस्ट ऑफ एस्पिरेंट्स ऐसे हैं जिनके फैमिली के पास एक अच्छा घर है और कोई ना कोई फैमिली मेंबर या तो ऑलरेडी किसी गवर्नमेंट सर्विस में काम कर रहा है या फिर प्राइवेट सेक्टर में एक अच्छी इनकम कमा रहा है। और ये एस्पिरेंट्स भी स्टैंडर्ड स्कूल्स और कॉलेजेस से पढ़े लिखे हैं। पहले कैटेगरी के स्टूडेंट्स के एस्पिरेशन समझ आते हैं, पर ये सेकंड कैटेगरी भी government jobs के पीछे क्यों पड़ी है? अगर ध्यान से समझे तो ये कोई अनसॉल्व्ड मिस्ट्री नहीं है। सालों से हमें गवर्नमेंट जॉब के ऐसे फायदे गिनाए गए हैं कि अब हमें हाई पेइंग प्राइवेट जॉब्स भी गवर्नमेंट जॉब्स के आगे फीके लगते हैं। पर इनमें कितनी सच्चाई है, आइए ये समझते हैं। Myth number one, work life balance. Private jobs में कई बार एम्प्लॉयज को डेली लिमिट से ज्यादा काम करवाया जाता है। ये कोई छिपाने वाला राज नहीं है। दिन के 12-12 घंटे अपने वर्क को देना हेल्थ के लिए तो नुकसान पहुंचाता है, साथ में सोशल लाइफ को भी अफेक्ट करता है। तो ऐसे में सोल्यूशन क्या रह जाता है? Government jobs, अनलिमिटेड लीव्स और limited working hours government jobs की तरफ एक मेन अट्रैक्शन का रीजन है। पर क्या सच में ऐसा है? अगर यही सवाल आप आज से 10 साल पहले करते तो इसका आंसर होता अ फर्म यस। पर आज की डेट में ये बस एक मिथ है। गवर्नमेंट जॉब्स में भी हाई केडर एम्प्लॉयज को डेली टाइम लिमिट से ज्यादा टाइम देना पड़ता है अपने टास्क को कंप्लीट करने के लिए। जस्ट लाइक प्राइवेट जॉब्स, सरकारी बैंक से कई एम्प्लॉयज को भी रेगुलर बेसिस पे अपने टारगेट्स पूरे करने होते हैं। और एजुकेशन सेक्टर में भी प्रोफेसर्स को हर साल अपना पीबीएएस पूरा करना होता है अपने career में आगे बढ़ने के लिए। और अगर बाय स्ट्रोक ऑफ फेट आपकी पोस्टिंग ऐसे एरिया में होती है जहां पर ज्यादा वर्क नहीं होता तो वहां लाइफ भी नहीं होती।
काम के बाद एक आदमी नहीं होता यहाँ बात करने के लिए। पूरा गांव सात साढ़े सात सो जाता है। मन नहीं लगता इस गांव में, बेकार गांव।
ये ऐसे एरियाज होते हैं जहां आपको नियरेस्ट मार्केट रीच करने के लिए भी घंटों का सफर तय करना पड़ता है। अपने खुद के बच्चों के लिए अच्छी हेल्थ और एजुकेशन तो दूर की बात है इस एरियाज में।
Myth number two, huge salary and benefits. Government job में हैंडसम सैलरी और कई एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलते हैं। ये काफी हद तक सच भी है। जैसे गवर्नमेंट टीचर्स की सैलरी प्राइवेट टीचर्स से कई ज्यादा होती है, और ये मैं नहीं, ग्लास डोर का डेटा कहता है। But this is not always the case. ये सिर्फ टीचिंग के लिए लागू होता है। In fact most of private sector jobs offer high salary than the government jobs. However the question that arises here is, are you competent enough for that job? अगर आप एक क्रिएटिव और एक इनोवेटिव इंसान है और खुद के स्किल्स को कॉन्स्टेंटली अपडेटेड रखने की क्षमता रखते हैं तो प्राइवेट सेक्टर में भाई अनलिमिटेड ग्रोथ है और गवर्नमेंट का ब्यूरोक्रेटिक वर्क एनवायरनमेंट आपके लिए फ्रस्ट्रेटिंग हो सकता है। स्टार्टिंग में भले ही सरकारी नौकरी में प्राइवेट के मुकाबले अच्छी सैलरी मिलती है, पर एक सर्टन लेवल रीच करने के बाद जिस हिसाब से आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ती है उस हिसाब से आपकी सैलरीज नहीं बढ़ती। ऐसे में अगर आप ऑलरेडी एक मिडिल क्लास या अपर मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं तो आपकी सैलरी इनफ नहीं होगी आपकी डिजायर्ड लाइफस्टाइल के लिए। हालांकि मैं ये सपोर्ट नहीं करता, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि अंडर द टेबल मनी सब कुछ बैलेंस कर सकता है तो आपको बता दूं कि डिजिटल India प्रोग्राम के बाद ये भी इतना आसान नहीं रहने वाला। सरकारी नौकरी में कई एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलते हैं, पर क्या ये बेनिफिट्स सच में फुलफिलिंग होते हैं? Not really. जैसे कई केसेस में गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को जो सरकारी क्वार्टर्स मिलते हैं वो एकदम खराब स्थिति में होते हैं, जिनको सालों से पेंट नहीं किया होता और उनके खिड़कियां तक अच्छे से बंद नहीं होती। अब यहाँ पर मैं IAS और IPS की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि इनके अलावा भी एस्पिरेंट्स काफी दूसरे गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं जिनको हम प्लान बी के नाम से जानते हैं। मैं इन्हीं गवर्नमेंट क्वार्टर्स की बात कर रहा हूँ। कई बार अपील करने के बाद भी गवर्नमेंट की तरफ से रिपेयर करने के लिए ग्रांट नहीं मिलता है। ऐसे में एम्प्लॉइज को ही अपने जेब से लाखों रुपए खर्च करके घर की मरम्मत करनी पड़ती है। अब तीसरा मिथ है इजी जॉब। Government जॉब मतलब रोज अटेंडेंस लगाना, ड्यूटी के टाइम भी आराम करते रहना और बिना कुछ काम किए शाम को घर लौट आना। आप में से कई लोगों के मन में सरकारी नौकरी के लिए यही इमेज होगी। तो क्या गवर्नमेंट एम्प्लॉइज काम नहीं करते हैं? हाँ, ये सच है और ये गलत भी है। कई लोग सरकारी नौकरी ऑप्ट ही इसीलिए करते हैं क्योंकि यहाँ ज्यादा काम ना करने पर भी नौकरी जाने का खतरा नहीं होता। पर ये सबके लिए सच नहीं है। Majority of government employees time concern और वर्क माइंडेड होता है और मिसकंडक्ट के केसेस में इन्हें भी सस्पेंशन मिलता है पर्टिकुलर पीरियड के लिए या फिर परमानेंटली। इन पर भी काम करने की उतनी ही जिम्मेदारी होती है जितनी प्राइवेट एम्प्लॉइज पर। और आप खुद सोचिए, अगर कुछ भी टाइम पर नहीं हो रहा है तो देश कैसे आगे बढ़ रहा है। Chapter 3, education gone to waste. आपने ऐसे बहुत से कहानियां तो सुने होंगे कि एनआईटी और आईआईटी से क्वालिफाइड इंजीनियर्स और पीएचडी होल्डर्स भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी में 4 से 5 साल गवा देते हैं। एक सर्वे में ऑब्जर्व हुआ कि 91% एस्पिरेंट्स की ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्रीज ना उनको जॉब दिलाने में काम आई और ना ही उनके गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन में। लाखों यूथ्स का चंद सरकारी नौकरियों के पीछे भागना एक इकोनॉमिक क्राइसिस तो बन ही चुका है, साथ में ये एक एजुकेशनल क्राइसिस को भी जन्म दे रहा है। इन दो लाइन ग्राफ्स को अच्छे से देखो। ऑल India एजुकेशनल सर्वे के मुताबिक जहां 2015 से 22 तक एक तरफ India में हायर एजुकेशन एनरोलमेंट रेट तेजी से बढ़ रहा है, वही स्किलफुल ग्रेजुएट्स के नंबर्स में कोई खास बढ़ोतरी नहीं आई है। आज भी India में टोटल ग्रेजुएट्स के सिर्फ 50% ही एम्प्लॉयबल है। क्यों हो रहा है इसे समझते हैं। एक इंटरनेशनल सर्वे के हिसाब से इंडियन स्टूडेंट्स काफी ज्यादा क्लासेस बंक करते हैं वेस्टर्न स्टूडेंट्स के कंपैरिजन में। इसमें से most of students college bunk करके कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हैं सरकारी जॉब की तैयारी के लिए, और डिग्री सिर्फ इसीलिए लेते हैं क्योंकि कई government jobs में अप्लाई करने के लिए ये एक मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है। मतलब डिग्री तो सिर्फ एक पर्ची है government exams की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्लियर करने के लिए। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि government jobs खराब होती है, पर इसे पाने के लिए जो कीमती समय आप गवा रहे हो वो वापस लौट कर नहीं आने वाला। जहां लास्ट 50 इयर्स में India की पॉपुलेशन डबल हुई है, government job vacancies में कोई खास इंक्रीमेंट नहीं देखने को मिला है, बल्कि पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉयमेंट में काफी पीछे है यूएस और चाइना जैसे डेवलप्ड कंट्रीज से। अमेरिकन एनालिस्ट पीटर झाइन के हिसाब से 15 से 45 की पॉपुलेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है किसी भी इकोनॉमी के लिए। इंसान अपनी जिंदगी के सबसे ज्यादा खर्चे इसी उम्र में करता है, पर अगर 30 की उम्र तक हमारी यूथ अनएम्प्लॉयड रहेगी तो खर्चों में गिरावट आती है, मतलब इकोनॉमी में कैश का इनफ्लो नहीं हो पाता और कंजम्पशन कम होने से India के बिजनेसेस भी ग्रो नहीं हो पाते। अब इससे नए जॉब्स भी क्रिएट नहीं होते हैं और इकोनॉमी पर भी एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। अगर आप एक ठीक ठाक परिवार से आते हैं और आपके पास एक अच्छी कॉलेज डिग्री है तो आपके पास और कई ऑप्शंस अवेलेबल है। और आज के दिन बिना डिग्री के भी लोग फ्रीलांसिंग कर कर लाखों कमा रहे हैं, वो भी रिस्पेक्ट के साथ। Government job ना एक अच्छा career ऑप्शन है, लेकिन तब तक जब तक ये और ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं करता और देश की वर्किंग कैपिटल को इकोनॉमिक एक्टिविटीज से दूर रखकर नेशनल इकोनॉमी को नुकसान नहीं पहुंचाता। Chapter 4, Don't allow students who are already in grade A level post to study for UPSC and sit for exams unless and until they resign from their current jobs. बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो already Indian Engineering Services, BARC, ISRO, DRDO जैसे grade A level government jobs को लेकर बैठे हैं। अगर ये लोग भी IAS की उम्मीद लगाकर बैठे हैं तो अपनी इकोनॉमी तो गई। अब दूसरा point, 6 attempt should not be allowed because this is a very long time for youth to waste. 6 साल में एक स्टूडेंट अपने यूथ में बहुत इंपैक्ट क्रिएट कर सकता है। इसके लिए ना सिर्फ आईपीएस और आईएएस बनने की जरूरत नहीं है। मैं भी चाहता हूं कि India पर एक पॉजिटिव इंपैक्ट छोड़ के जाऊं और इस यूट्यूब चैनल के थ्रू मेरा भी यही उद्देश्य है। इसे पूरा कर पाऊंगा कि नहीं ये तो मुझे पता नहीं, हाँ पर मैं कोशिश तो जरूर कर रहा हूं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करने मत भूलना और कमेंट सेक्शन में मुझे ये भी बता देना ऐसे कुछ India के क्रिटिकल इश्यूज जिस पर आपको अगला वीडियो देखना है। ये वीडियो पसंद आए तो ये वाला वीडियो भी देख लेना जहां पर मैंने चाइल्ड मैरिज के प्रॉब्लम को काफी डिटेल में डिस्कस किया है।